हेलो दोस्तों, good morning, welcome back to my new blog. तो आज के ब्लॉग की शुरुआत हो रही है मॉर्निंग के टाइम। मॉर्निंग का सिक्स थर्टी के आसपास का टाइम है, अभी मैं उठी हूँ जस्ट और किचन में एंटर होते ही मेरा काम शुरू हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए, एक साइड मैं सब्जी कट कर रही हूँ, दूसरी साइड मैंने कढ़ाई रख दी है गैस के ऊपर और एक साइड रख दिया है पानी गर्म होने के लिए। मॉर्निंग में मैं गर्म पानी पीती हूँ, साथ में लेती हूँ अपनी थायराइड की दवाई। तो इस तरह से देखिए मॉर्निंग में काम शुरू हो जाता है जल्दी जल्दी, क्योंकि मॉर्निंग में आपको पता है मीबू ने भी स्कूल जाना होता है, तो उसके स्कूल जाने से पहले पहले मुझे कुछ एक काम है जो पहले करने होते हैं स्कूल जाने से पहले। तो खाना तो आपको पता है पहले ही बनेगा। तो यहाँ पर हो रही है सब्जी कट और इस तरफ देखिए साथ के साथ मैं मसाला भी रेडी कर लूँगी सब्जी के लिए और दूसरी तरफ जो है कढ़ाई में मैं डाल दूँगी यहाँ पर तेल। तो मैंने काफ़ी टाइम से सोच के रखा था कि आपसे आपके साथ मॉर्निंग का रूटीन भी शेयर करूँगी, क्योंकि आपको <laughs> पता नहीं चलता होगा मैं मॉर्निंग के टाइम ग्यारह बजे, दस ग्यारह बजे के आसपास ब्लॉग जो है वो शुरू करती हूँ डेली। तो इससे पहले जो भी काम होता है वो यही होता है डेली का। तो मैंने सोचा एक बार शेयर कर दूँगी तो आपको आइडिया हो जाएगा <laughs> कि डेली मैं ब्लॉग जो है वो दस ग्यारह बजे क्यों शुरू करती हूँ। तो यहाँ पर देखिए मसाला भी कट रहा है साथ के साथ, कढ़ाई भी रखी है गैस के ऊपर, क्योंकि अभी लेट होने का टाइम नहीं होता है मतलब बिल्कुल भी। तो एक तरफ देखिए जल्दी जल्दी में सारा काम, इधर मैंने पानी डाल लिया गिलास में, उसके बाद फिर से नींबू की बोतल वगैरह क्लीन करके रख दी मैंने यहाँ पर एक साइड। मतलब काम रुकना नहीं चाहिए, एक तरफ कुछ करो दूसरी तरफ कुछ करो, <laughs> तो लगे रहना होता है सुबह के टाइम। तो यहाँ पर मैंने फिर से गैस के ऊपर जो है वो पानी रख दिया है और यहाँ पर लगेगा अभी तड़का सब्जी में। और जो मैंने कुछ गोभी वगैरह कट करी थी कॉलीफ्लावर, अब मैं उसको बॉईल करूँगी एक साइड पानी मैंने जो डाला यहाँ पर पतीली में, तो इसमें मुझे बॉईल करना है, नमक डाल के मैं इसको बॉईल कर लूँगी थोड़ा सा गोभी को, क्योंकि आजकल गोभी में कीड़े वगैरह का डर रहता है। वैसे तो साफ़ थी पर फिर भी मैं इसको बॉईल करके ही यूज़ करती हूँ। अभी लग रहा है सब्जी में तड़का। और यहाँ पर मैंने साथ के साथ टमाटर भी छील कर रख लिए। यहाँ पर ग्राइंड करूँगी मैं इसको, चॉपर में ही ग्राइंड करती हूँ। तो अभी मीबू नहीं उठा था, मीबू अभी थोड़ा लेट ही उठता है, मतलब मेरे उठने के साथ साथ भी उठ जाता है कई बार, बट वो अभी तक नहीं उठा था। तो जल्दी जल्दी में मैं उसके उठने से पहले पहले जितने ज़्यादा काम हो जाते हैं वो सारे कोशिश करती हूँ निपट जाए तो ठीक है। फिर उसका शुरू हो जाता है, जैसे दूध दो उसको, बादाम वगैरह जो भी देने हैं वो दो, फिर उसको खिलाना पड़ता है बोल बोल के कि मीबू जल्दी जल्दी खाओ, लेट हो जाएगा स्कूल के लिए।
तो इस तरह से स्टार्ट होती है मेरी मॉर्निंग। मॉर्निंग में मैं ऐसा नहीं है कि पाँच पाँच बजे उठती हूँ, मैं लेट ही उठती हूँ, क्योंकि हमारा रात का सोने का कोई फिक्स टाइम नहीं होता है। टाइम होता है ग्यारह से बारह बजे के बीच में हम सोते हैं तो फिर इसी टाइम पर मैं उठती हूँ। और इसी टाइम पर मेरा मैनेज मैं कर लेती हूँ अपना काम, जो मुझे पता है कि कैसे करना है। जब उठना इस टाइम पर है तो मैनेज करना पड़ता है। और इसलिए हो भी जाता है, ऐसा नहीं है कि नहीं हो पाता है। थोड़ा रूटीन आप प्रोडक्टिव रखेंगे तो इसलिए हो जाता है सारा काम। मतलब फिर ऐसा नहीं है कि बैठने का टाइम नहीं होता है, बाकी तो चलो। और अपने लिए टाइम नहीं होता है, जैसे आप सोचते होंगे एक्सरसाइज वगैरह के लिए तो उसके लिए टाइम बिल्कुल भी नहीं मिल पाता है मॉर्निंग के टाइम। तो ऐसा होता है थोड़ा लेट उठने का <laughs> जो ड्रॉबैक है। फिर यहाँ पर कुछ आलू वगैरह मैंने कट किए थे, उनको मैंने ऐड कर दिया सब्ज़ी में। और यहाँ पर अब मैं गोभी को भी अच्छे से क्लीन करके फिर से साफ़ पानी से धोकर जो है वो ऐड करूँगी इसमें। तो सब्ज़ी तो मेरी रेडी हो गई थी यहाँ पर, मतलब मैंने तड़का वगैरह लगा दिया है। अब इस तरह से इसको ऐड करके ढककर मैं पकने के लिए छोड़ दूँगी। अभी मुझे लगा मैं वो आ गया उठकर <laughs> तो अभी देखती हूँ उसको दूध वगैरह गर्म करके देना है मुझे। तो इस तरह से देखिए मिक्स वेज बनाई है आज हमने, तो ये इस तरह से बन गई है, मतलब अभी पकेगी अभी मैं इसको थोड़ा सा पानी ऐड करके पकने के लिए छोड़ दूँगी ढक्कन लगा के। और मीबू आ गया था अभी यहाँ पर। अभी मैंने गैस कर दी सिम यहाँ पर, अभी पकती रहेगी तब तक मैं दूँगी मीबू को दूध बादाम वगैरह जो भी देना है मुझे। तो यहाँ पर मैं दूध दूध गर्म कर रही हूँ मीबू के लिए। मीबू अभी भी बोतल में दूध पीता है, क्योंकि वो जब मैंने उसका गिलास में शुरू किया कि गिलास में पी ले वो, तो उसने दूध पीना ही बंद कर दिया था। तो फिर मैंने बोतल में काफ़ी बड़ा सा छेद कर दिया है, तो वो इजली पी लेता है, ऐसा कुछ नहीं है। तो अच्छा है, अब दूध भी ज़रूरी है। तो फिर मैंने बोतल जो है वो अभी उसकी बंद नहीं की है, जब थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा तो खुद समझ जाएगा अभी उसको है कि उसको बोतल से ही पीना है। तो यहाँ पर मैं उसको बोतल में ही दे देती हूँ दूध। अभी भी बड़ा सा छेद कर दिया है मैंने उसकी बोतल में, तो ईज़िली निकल जाता है। और यहाँ पर देखिए साथ के साथ अब मैं आटा गूंद लूँगी थोड़ा सा।
आटा मैं इस तरह इस टाइम पर मतलब ऐसे गूंद के मिक्स करके जो है इसको मैं थोड़ी देर के लिए रेस्ट पर छोड़ देती हूँ। ऐसा होता है रेस्ट करने से इसका जो अच्छा से मतलब इसका मिक्स हो जाता है अच्छे से, ये जो आटा है यहाँ पर ढक कर मैं रख दूँगी इसको अब थोड़ी देर के लिए। मतलब एक घंटे इसको रेस्ट हो जाएगी अच्छे से। तो फिर अच्छे से मतलब चपाती जो है वो पक जाती है इसकी और ज़्यादा मतलब ज़ोर लगाने की ज़रूरत नहीं है आटा गूंदने के लिए। और यहाँ पर साथ के साथ जो है अब मैं फ्रूट कट करूँगी, मीबू के लिए एप्पल दे रही हूँ मैं। तो यहाँ पर इसको पील ऑफ़ करके मुझे मीबू के फ्रूट बॉक्स में ऐड करना है। तो मीबू को दूध देने के बाद उसका ये फ्रूट जो है वो पैक करने के बाद और आटा वगैरह लगाने के बाद और सब्ज़ी वगैरह बनाने के बाद बारी आती है मेरी दवाई खाने की। तो मैं फ्री होकर थोड़ा फिर दवाई खाने के लिए टाइम निकालती हूँ यहाँ पर। तो अभी खाते हैं दवाई। तो यहाँ पर मैंने गर्म पानी ले लिया है, अभी मैं अपनी मेडिसिन लूँगी। अभी भी देखिए फेस पर स्वेलिंग लग रही होगी आपको, तो अभी मॉर्निंग में उठ कर ही ऐसे ऐसे काम करने पड़ते हैं। अभी देखिए लगेगा झाड़ू यहाँ पर सारे घर में, तो अभी झाड़ू की बारी है, अभी फटाफट से झाड़ू लगा लूँगी। आटा तो मैंने लगा कर रख दिया है, तो चपातियाँ वगैरह तो मैं इसके बाद ही करूँगी, क्लीनिंग करने के बाद ही लगाऊँगी। तो यहाँ पर झाड़ू लगाऊँगी अभी मैं सारे में, पहले झाड़ू लगेगा फिर पोछा लगेगा। तो इस तरह से चला रहता है रूटीन मॉर्निंग का। तो एक एक कमरे में जाकर मैं झाड़ू लगा रही हूँ सारे में। तो ये रहता है डेली का मॉर्निंग का रूटीन, ये डेली ऐसे ही चलता है। आगे पीछे हो सकता है थोड़ा, कभी कोई काम पहले कर लिया कोई बाद में कर लिया, ऐसा हो सकता है, बट मॉर्निंग में ये होगा ही होगा डेली का। और मैक्सिमम यही रूटीन होता है, यही मैंने सेट किया हुआ है कि ऐसे ही करना है। पहले आटा वगैरह लगाने के बाद ये क्लीनिंग वगैरह का काम शुरू कर देती हूँ, फिर उसके बाद ही चपातियाँ बनाती हूँ। तब तक आटा थोड़ा सा मेरा अच्छे से सेट हो जाता है। अभी लगेगा देखिए पोछा झाड़ू लगाने के बाद। तो अभी इससे लगाऊंगी, मॉप से इजीली लग जाता है जल्दी जल्दी में। तो अभी पोछा ही लगेगा, डस्टिंग वगैरह तो फिर बाद में ही होगी बीबू के जाने के बाद। तो अभी देखिए अच्छे से पोछा लगा लूँगी मैं सारे घर में। अभी ऊपर वाले फ्लोर में लग रहा है पोछा, फिर नीचे जाकर लगाऊंगी। नीचे कई बार ऐसा होता है मीबू के पापा जो है वो झाड़ू वगैरह लगा देते हैं, तो थोड़ी सी मेरी हेल्प हो जाती है, नहीं तो वो भी मुझे लगाना पड़ता है, तो थोड़ा सा हेक्टिक हो जाता है और तो कुछ नहीं है, थोड़ा मतलब टाइम टेकिंग प्रोसेस हो जाता है, क्योंकि मॉर्निंग के टाइम आपको पता है काफ़ी ज़्यादा जल्दी होती है, तो जल्दी जल्दी में फिर इस तरह से ही काम हो पाता है डेली।
अगर डीप क्लीनिंग करनी हो तो फिर मुझे वीकली एक मतलब एक एक रूम करके उसको डीप क्लीन करना होता है। तो अभी तो फ़िलहाल सोच रही हूँ डीप क्लीनिंग का दीपावली आ रही है तो तभी करूँगी अब डीप क्लीन जो भी करना है। वैसे क्लीनिंग तो मेरी डेली की ये होती ही होती है तो इतना ज़्यादा होता भी नहीं है गंदा। तो मैं डेली के डेली ये करती हूँ साफ़ सफ़ाई जो भी है। और यहाँ पर देखिए भी वो मेरे पीछे देखिए कैसे बैठा है सोफे के ऊपर और टीवी देख रहा था यहाँ पर। तो इसका यही होता है कि सुबह सुबह ही टीवी लगा लेता है ये। जैसे बिज़ी देखता है कि मेरे को मैं बिज़ी हूँ तो इसको कोई बोलने वाला नहीं होता तो ये मज़े से अपने कार्टून लगा कर बैठ जाता है यहाँ पर। तो मैं इसको बोल रही थी कि जल्दी दूध से, दूध भी फिनिश कर ले अपना और तभी फिर स्कूल भी जाना है तो फिर अभी आ गई थी मैं देखिए ऊपर वाली स्टोरी में पोछा लगाने के बाद नीचे यहाँ पर पोछा लगेगा, अंदर मैंने लगा दिया था, अभी बाहर की बारी है तो बाहर भी बरामदे में यहाँ पर पोछा लगेगा। आजकल ऐसा है कि थोड़ा सा बेनिफिट ये हो गया है कि धूल मिट्टी नहीं आती है ज़्यादा, बट फिर भी लगाना तो पड़ता ही है। धूल मिट्टी से छुटकारा होता है, आजकल मानसून चले हैं तो। नहीं तो बहुत ही ज़्यादा मिट्टी होती है हमारे यहाँ तो सड़क के साथ में ही घर है तो फिर तो बहुत ही ज़्यादा मिट्टी हो जाती है। मॉर्निंग के टाइम ही अच्छी खासी एक्सरसाइज भी हो जाती है इसी बहाने से, झाड़ू पोछा लगाने से एक्सरसाइज अच्छी हो जाती है। इससे अच्छा बेनिफिट ये होता है कि बैठ कर लगाया जाए तब तो और भी ज़्यादा अच्छा है, बट बैठ कर लगाने के लिए इतना टाइम भी होना चाहिए। तो थोड़ा सा यहाँ पर देखिए अब मैं आ गई हूँ पोछा लगा कर किचन में फिर से अभी बनेगी चपातियाँ, क्योंकि मैंने आपको बताया क्लीनिंग के बाद ही मैं चपातियाँ वगैरह जो भी बनानी होती है वो तभी बनाती हूँ, क्योंकि पहले तब तक आटा मेरा सेट हो जाता है अच्छे से। थोड़ा सा आलू का मिक्सचर भी बचा था, थोड़े से परांठे भी बना दूँगी मैं और थोड़ी सी बनेगी चपातियाँ। तो यहाँ पर देखिए अभी मैं चपातियाँ बनाऊँगी, उसके बाद मीबू का लंच पैक होगा। लंच में मैं आज उसको सब्जी ही दे दूँगी, बोल रहा था कि सब्जी के साथ ही मुझे चपाती दे देना, बट वो खाता नहीं है, ऐसे नखरे करता है सब्जी के लिए, बट मैं ट्राई करती हूँ कि दे दूँ। आजकल उसकी कड़ी फेवरेट हुई है तो कड़ी चावल अच्छे से खा लेता है वो। और अभी तो देखती हूँ परांठा बना के उसको देती हूँ आलू का, ऐसे तो चपाती दूँगी लंच बॉक्स में, परांठा नहीं दूँगी क्योंकि ठंडा क्या पता वही गर्म करते हैं स्कूल में कि नहीं करते हैं। ऐसे बोलते तो हैं कि हम गर्म करके देते हैं, बट अब मुझे पता नहीं है कि देते हैं कि नहीं देते हैं। तो यहाँ पर मैं चपाती दूँगी उसको, बाकी मैं परांठे जो है वो यहाँ पर घर पर खाने के लिए बना दूँगी कुछ। तो मीबू का लंच पैक हो गया है, अभी उसको नहला दिया मैंने, और नहलाने के बाद अब उसको बारी आती है ड्रेस वगैरह बनाने की। तो देखिए टीवी के पास बैठ कर ही ड्रेस पहनेगा ये। तो यहाँ पर इसके पापा ले आए थे परांठा, इसको साथ के साथ परांठा भी खिला रहे थे, कोशिश कर रहे थे कि खा ले। तो ज़्यादा तो नहीं खाता है मॉर्निंग के टाइम, थोड़ा सा ही खाता है, बट हम सोचते हैं कि कुछ ना कुछ खा कर जाए तो अच्छा रहता है सुबह मॉर्निंग के टाइम। तो मना कर रहा है यहाँ पर कि मुझे नहीं खाना है, फिर इसने यहाँ पर रख दिया देखिए साइड में।
फिर भी दो तीन बाइट तो इसको ज़बरदस्ती खिला ही देते हैं, हम कोशिश करते हैं कि खा ही ले थोड़ा सा। फिर देखिए टीवी से ही फुर्सत नहीं है, फिर यहाँ पर ही मैंने तेल वगैरह डाला इसको, कंघी वगैरह की, क्रीम वगैरह जो भी लगानी है वो मैं यहाँ पर लगा रही हूँ इसको। और आज इसके पापा खिला रहे हैं इसको खाना तो देखते हैं कितना खाता है, क्या है। तो ऐसे दो तीन ही बाइट इसने खाई अच्छे से, फिर मना करता है क्योंकि दूध वगैरह पिए होता है। उसके बाद अभी थोड़ा सा टाइम था तो मैंने सोचा बर्तन भी धो लूँ। ऐसे मैं स्कूल छोड़ मीहू को स्कूल छोड़ने के बाद ही बर्तन वगैरह धोती हूँ, जो भी क्लीनिंग का है मुझे बाकी रह गया होता है काम वो मैं बाद में ही करती हूँ। तो अभी टाइम था थोड़ा सा तो मैंने सोचा ये जो थोड़े से खाना बनाने के बर्तन हुए थे इनको मैं क्लीन कर लेती हूँ साथ के साथ। आज मीहू के पापा ने खिला दिया मीहू को खाने, तो इसको खाना भी मुझे खिलाना पड़ता है खुद से, तो फिर टाइम लग जाता है, तो फिर टाइम नहीं मिल पाता है बर्तन वगैरह धोने के लिए।
कोई सिर में दर्द नहीं।
तो अभी शूज़ वगैरह पहन के मीहू हो गया रेडी स्कूल जाने के लिए, अभी चल पड़ा है देखिए स्कूल के लिए। और फूल देखिए काफ़ी सुंदर खिल रहे हैं यहाँ पर रास्ते में। हाँ मना कर रहा था कि मुझे सिर में दर्द हो रही है, अब कुछ हो रहा है <laughs> तो ऐसे बहाने मार रहा था। फिर स्कूल छोड़ने के बाद, आने के बाद, बस में चढ़ाने के बाद यहाँ पर आती हूँ मैं अपने रूम में। यहाँ पर देती हूँ मैं पाँच मिनट इस कमरे को, क्योंकि इसकी हालत ख़राब हो गई होती है तब तक। मीबू के जाने के बाद इसको थोड़ा सा मैं सेट कर लेती हूँ अच्छे से। पाँच पाँच मिनट जो भी होगा वो हर कमरे को दिए जाएंगे, क्योंकि जो भी क्लीनिंग कर रह गया होता है डस्टिंग वगैरह का वो अभी करती हूँ मैं बुक को छोड़ने के बाद फ्री होके। तो यहाँ पर अब इस रूम की बारी थी तो पहले इसी रूम में कर ली मैंने। यहाँ पर आते ही थोड़ी सी क्लीनिंग, बेड वगैरह सेट कर दी अच्छे से। बेड ही साफ़ हो जाए, मतलब सेट हो जाए अच्छे से, तो लगता है सारा कमरा क्लीन हो गया है। अभी ले लिए थे मैंने कपड़े मीहू के पापा के धोने के लिए थे नीचे रखे हुए, तो अभी लगाऊंगी वॉशिंग मशीन। कुछ मैंने हाथ से धोने के लिए यहाँ पर डाल दिए थे बकेट में, तो बीच में टाइम लगा था तो मैं नहा भी ली थी जब मीहू को छोड़ने से पहले ही। आज ऐसे कभी-कभी बाद में भी नहाती हूँ। तो यहाँ पर देखिए अभी दूसरे रूम में थोड़ी थोड़ी ये जो क्लीनिंग सामान वगैरह इधर उधर पड़ा होता है, अब मैं इसको इसकी जगह पर रखूँगी सारे सामान को सेट करके। और डस्टिंग वगैरह क्लीनिंग वगैरह होती रहेगी साथ के साथ। यहाँ पर मैंने रख दी थी चाय, क्योंकि डैडी जी ने खाना खा लिया था, तो चाय पीते हैं डैडी खाना खाने के बाद, ब्रेकफास्ट के बाद। तो पहले चाय भी साथ के साथ यहाँ पर चढ़ा दूँगी, उसके साथ साथ क्लीनिंग भी करती रहूँगी। तो ऐसा कुछ सोचा है मैंने। तो सारे काम ख़त्म करने के बाद ही मैं खाना वगैरह जो भी है खाती हूँ। तो पहले चाय बनेगी, फिर उसके बाद यहाँ पर देखिए क्लीनिंग वगैरह होगी। अभी डस्टिंग जो रह गई थी मुझे क्लीनिंग करने के लिए, वो अभी मैं करती जाऊँगी साथ के साथ यहाँ पर। तो ये जो पॉलीथीन जो मैंने आपको बताया था, लिफाफे आते हैं सब्जियों के साथ, तो उसको यूज़ करती हूँ मैं यहाँ पर। देखिए डस्टिंग के लिए काफ़ी अच्छे रहते हैं ये, इसलिए सब कुछ जो है इनसे अच्छा क्लीन हो जाता है। तो इनको आप भी यूज़ कर सकते हैं घर पर।
तो ये होती है डेली की डस्टिंग। यहाँ पर देखिए मेरे वो हाथ लगाता रहता है फ्रिज पर तो काफ़ी दूर से दिखते हैं। ये कलर ही कुछ ऐसा है कि इस पर दूर से दिख जाते हैं। कुछ यहाँ पर मिरर वगैरह गंदे हुए होते हैं तो उनको क्लीन करो। तो ये डस्टिंग का काम चलता है मॉर्निंग के टाइम। दस ग्यारह बजे तक ये सारा क्लीनिंग का काम चलता है डेली का मेरा। तो ये था मेरा मॉर्निंग का कुछ रूटीन जो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। तो ये छोटे छोटे काम होते हैं। ये काफ़ी ज़्यादा हो जाते हैं वैसे तो बोला जाए तो। अभी सारा काम ख़त्म करके करूँगी मैं ब्रेकफास्ट। तो एक लाइन है, औरतें कहीं भी गई, काम से गई, औरतें कहीं से भी लौटी, काम पर ही लौटी। और यहाँ पर देखिए कपड़े वगैरह मेरे धुल चुके थे, अभी मैं सूखने डालूँगी इनको धूप में। तो ये होता है मॉर्निंग का मेरा डेली का रूटीन जो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मैं मिलूँगी आपसे कई और इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ।